नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. <clears throat> मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कि जांच में ADM K.K Singh दोषी, नोटिस जारी। अभ्यर्थियों को ज़रूरत के ज़रूरत से ज़्यादा पीटा गया, रिपोर्ट। प्रदर्शनकारी अभ्यर्थी पर लाठी से प्रहार करते ADM K.K Singh, और ये फाइल फोटो दिया गया है। तो चलिए इसका अपडेट हम आपको देते हैं। एक पेपर में और इसका खबर दिया गया है कि लाठीचार्ज करने वाले एडीएम पर कार्रवाई शुरू। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह की कार्रवाई इन पर की गई है। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए जुड़े हैं और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। टीटी अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज के मामले में जिलाधिकारी ने के के सिंह से जवाब तलब किया है। सात दिनों के अंदर स्पष्टीकरण देने को कहा गया है। इससे पहले इस संबंध में के नेतृत्व में गठित जांच टीम ने पर कई सवाल खड़े किए गए थे। तिरंगा लिए युवक पर लाठीचार्ज करने में जांच रिपोर्ट कब तक मिली? सात दिनों में मांगा आरोपित से जवाब। दो अगस्त को प्रदर्शन के दौरान डाक चौराहे पर हाथों में तिरंगा लिए टीटी शिक्षक अभ्यर्थियों को एडीएम ने डंडे व डंडे से बुरी तरह पीटा। इसका वीडियो काफ़ी तेज से वायरल हुआ। इसके बाद मामले की जांच के लिए टीम गठित की गई। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जिलाधिकारी को दे दी है। यानी कि जो कमेटी बनाया गया था जांच के लिए कि किस स्तर पर ये ऐसा किए, क्या इनका मनोदशा था, जब जांच रिपोर्ट डीएम को सौंपा गया तो उसमें बहुत सारी बातें लिखी गई हैं। रिपोर्ट में स्पष्ट कहा गया है कि राष्ट्रीय ध्वज को लेकर अतिरिक्त सतर्कता नहीं बरती गई। यानी कि आप जो शिक्षक अभ्यर्थियों के पीटे वो अलग चीज़ है, लेकिन उनको हाथों में राष्ट्रीय तिरंगा था और बहुत सारे देखे होंगे कि राष्ट्रीय तिरंगा हमारे लिए जान को बचाती है। जिस तरह से यूक्रेन में बहुत सारे साथियों को बचाया गया था, आज इसी तिरंगे पर लाठीचार्ज किया गया है। इसको भी नहीं देखे गए, कोई आम जनता नहीं थे, ये एक आधिकारिक थे, अच्छे पदों पर थे। जांच कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर पिटाई करने वाले अपर जिला दंडाधिकारी law and order Krishna Kanhaiya Prasad Singh से जिलाधिकारी ने शनिवार को स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें कि पुलिस ने बेरोजगार शिक्षक कैंडिडेट के प्रदर्शन के दौरान लाठीचार्ज किया था। इस दौरान ADM K.K Singh ने तिरंगा लिए एक प्रदर्शनकारी पर जमकर लाठियां बरसाई, जिसके कारण उसके कान से खून बहने लगा। बाद में एक पुलिसकर्मी ने प्रदर्शनकारी से तिरंगा छीन लिया था।
अब यहाँ पे देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों को जरूरत से ज़्यादा पीटा गया था। रिपोर्ट जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने एडीएम से मांगे स्पष्टीकरण में कहा है कि 22 अगस्त 2022 को टीटी अभ्यर्थियों के डाक बंगला चौराहे पर अपनी मांगों के समर्थन में आयोजित प्रदर्शन के क्रम में हाथ में तिरंगा झंडा लेकर जमीन पर लेटे व्यक्ति की आपके द्वारा पिटाई करते हुए वीडियो वायरल हुआ था। इसकी जांच के लिए टीम का गठन किया गया था। जांच रिपोर्ट में कहा गया है कि तिरंगे को लेकर आपने अतिरिक्त सतर्कता नहीं बरती और लॉ एंड ऑर्डर भंग करने वाले अभ्यर्थी पर जरूरत से ज़्यादा बल का प्रयोग किया, इसलिए एक सप्ताह के अंदर आपको अपना लिखित स्पष्टीकरण देने को कहा गया है। बहुत ज़्यादा समय दिया गया दोस्तों, सात दिन नहीं चौबीस घंटे का समय देना चाहिए था, क्योंकि सात दिन में ये कुछ उलट पुलट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से समझिए ये बच भी सकते हैं। खैर, लेकिन ये आ, केस, ये जो वीडियो वायरल हुआ है काफ़ी हाई प्रोफाइल है। बहुत सारे अधिकारी के पास गया है, बहुत सारे नेतागण के पास गया है, बहुत सारे विधायक के पास भी गया है, बहुत सारे आप देखे होंगे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री सबके पास गया और सबके द्वारा ट्वीट और इस पर कुछ स्टेटमेंट भी दिया गया है। तो ये काफ़ी मामला हाई प्रोफाइल हो गया है। अब देखते हैं कि अपना स्पष्टीकरण सात दिनों में क्या देते हैं, लेकिन ये सात दिन ही चौबीस घंटे, क्योंकि अपना स्पष्टीकरण है, मामला बाईस को ही घटा हुआ था। अब ये सात दिन में क्या सोच के देंगे जो बाईस तारीख से अभी तक नहीं सोचे हैं। खैर, आगे के पेपर में देखते हैं कि आगे के पेपर में क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आज के न्यूज़पेपर में छापा गया है, लाठीचार्ज करने वाले एडीएम पर कार्रवाई शुरू। लोकतंत्र में रहकर लाठी तंत्र से शासन नहीं चलाया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है। आप जब भी देखे होंगे, चाहे वो छठा चरण हो या बिहार पुलिस हो, जो भी हो, अगर आप नीतीश सरकार में आंदोलन करते हैं तो आपको लाठियां मिलेगी। लेकिन ये ज़रूरी है कि नीतीश कुमार लाठी देने के बाद भी नौकरी देते हैं, लेकिन नौकरी देने से पहले वो लाठी ज़रूर देते हैं। पटना के ADM K.K Singh के कारनामे की जांच कर रही टीम ने रिपोर्ट दे दिया है। टीटी अभ्यर्थियों द्वारा 22 अगस्त को डाक बंगला चौराहे पर किए जा रहे प्रदर्शन के दौरान एडीएम विधि व्यवस्था के के सिंह द्वारा हाथ में तिरंगा लिए एक अभ्यर्थी की पिटाई मामले में जांच कमेटी ने उन्हें दोषी करार दिया है। यानी कि जो जांच टीम बनाई गई थी पटना डीएम के द्वारा, उस टीम ने के के सिंह को दोषी करार दिया है। अब ये देखना है कि उनको किस तरह की सज़ा मिलती है, क्या उनका वेतन कटता है या फिर उनका नौकरी जाता है या फिर जेल उनको जाना पड़ेगा। ये देखना होगा कि वो किस तरह का कार्रवाई उन पर करते हैं। जांच कमेटी ने कहा है कि घटनास्थल पर उन्होंने आवश्यकता से अधिक बल का प्रयोग किया जो नहीं होना चाहिए था।
जांच कमेटी ने एडीएम की कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए कहा है कि जब हाथ में तिरंगा लिए छात्र प्रदर्शन कर रहा था तो उस समय उसकी पिटाई नहीं करनी चाहिए थी। यानी कि कमेटी का कहना है कि जब वो अभ्यर्थी हाथ में तिरंगा लिए था तो नहीं पिटाई करने था, उसे आप तिरंगा ले लिए होते या तिरंगा नहीं होता तब उसकी आप पिटाई कर सकते थे, उसे गिरफ्तार कर लेना चाहिए था। जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह को सौंप दी है। रिपोर्ट आने के बाद डीएम ने एडीएम को सौ को जारी किया है। घटना के बाद जिलाधिकारी ने जांच कमेटी गठित की थी। इसमें पटना के डीडीसी और एसपी सिटी शामिल थे। यानी कि जो जांच कमेटी बनाया गया उसमें दो लोग थे और दोनों लोग उच्च अधिकारी थे। एक डीडीसी थे जो कि डीएम के बाद का पद आता है और एक एसपी सिटी थे, उनको शामिल किया गया है। कमेटी ने टीटी अभ्यर्थियों के अलावा पुलिस अधिकारी, मजिस्ट्रेट व एडीएम का है कि एडीएम अलग अलग बयान दर्ज किया। घटनास्थल पर मौजूद ज़्यादातर अधिकारियों ने जांच जांच कमेटी से कहा है कि हाथ में तिरंगा लिए अभ्यर्थी ने पुलिस द्वारा लगाए गए बैरिकेडिंग तोड़ दिया था। यानी कि जो वहाँ पे घेराबंदी किया गया था, जिस रोड से, जिस चीज़ से, उसे बैरिकेडिंग कहते हैं। उस बैरिकेडिंग को ही अभ्यर्थी तोड़ के आगे बढ़ रहे थे। जो जांच में वहाँ पे जो पुलिसकर्मी थे उनके द्वारा पूछने पे ये जवाब दिया गया है। वह आगे बढ़ रहा था, उसे देखकर उसके पीछे सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी राजभवन की तरफ बढ़ने लगे। मौके पर मौजूद एडीएम ने विधि व्यवस्था ने उसे रोकने का प्रयास किया। इसी दौरान कुछ अभ्यर्थियों द्वारा उनके साथ धक्का मुक्की की गई। अधिकारियों से घिरे एडीएम को कुछ हो न जाए यह देख वहां मौजूद पुलिस अधिकारी और मजिस्ट्रेट भी बैरिकेडिंग के पास पहुंच गए। इस घटना से क्रोधित होकर एडीएम ने उस अभ्यर्थी की पिटाई करनी शुरू कर दी। जांच कमेटी ने दो बिंदुओं पर अपना मंतव्य दिया। पहला, एडीएम को अत्यधिक बल प्रयोग नहीं करने की बात कही गई। दूसरा, रिपोर्ट में कहा गया जब अभ्यर्थी हाथ में तिरंगा लिए हुए था तो ऐसी स्थिति में उसकी पिटाई नहीं करनी चाहिए थी, उसे गिरफ्त का गिरफ्तार कर लेना चाहिए था। हालांकि जांच कमेटी को दिए बयान में एडीएम ने कहा है कि उनकी मंशा तिरंगा को अपमानित करने की नहीं थी। जांच रिपोर्ट आने के बाद जिलाधिकारी की ओर से एडीएम से स्पष्टीकरण मांगा गया है ताकि आगे की कार्रवाई की जा सके। एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, इसी तरह का और भी अपडेट आता है तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।